डियर स्टूडेंट्स, आज मैं आपको रिलेशन में कराने जा रही हूँ कि यदि हमें कोई रिलेशन दे रखा है तो हम उसको मैट्रिक्स में किस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो सपोज़ हमारे पास एक सेट है ए जिसके एलिमेंट्स हैं A one, A two, A M और एक सेट है बी जिसके एलिमेंट्स हैं B one, B two, B N. तो कोई भी ये दो सेट्स हैं और ए से बी के बीच में हमको एक आर को हम एक मैट्रिक्स से रिप्रेजेंट करना चाहते हैं। तो मैट्रिक्स को हम रिप्रेजेंट करते हैं एम आर, आर नीचे लिखते हैं सफिक्स के रूप में, M R is equal to M I J, मतलब आई एथ रो और जे एथ कॉलम का एलिमेंट, और एम बाई एन से निरूपित करते हैं, जहाँ पर M I J is equal to one यदि हमारा A I B J is related is element of R, यानी कि वन आएगा यदि ए आई और बी जे के बीच कोई रिलेशन है, और ज़ीरो आएगा यदि हमारे ए और बी के बीच कोई रिलेशन नहीं है। For each I is from one to M and from each J is from one to N. Matrix M R को हम कहते हैं आ, कि रिलेशन are की मैट्रिक्स कहते हैं। अब हमारे पास में एक एग्जाम्पल से मैं आपको इसको क्लियर कर दूं। मान लीजिए हमारे पास में सेट दे रखा है ए जिसके एलिमेंट्स हैं A one, A two, A three और सेट बी है जिसके एलिमेंट्स हैं B one, B two, B three and B four. दो फाइनाइट सेट्स हैं और हमने आर एज्यूम कर लिया कि जिसके एलिमेंट्स हैं वो ए वन बी टू, यानी कि A one and B two are related. Ordered pair में बोल रही हूँ, A one B two, A one B three, A two B one, A two B two, A two B four, A three B two, A three B three and A three B four. यानी A one related to B two, A one related to B three, A two related to B one, A two B two के बीच रिलेशन है, ए टू बी फोर के बीच रिलेशन है, ए थ्री बी टू के बीच रिलेशन है, ए थ्री बी थ्री आपस में रिलेटेड है और ए थ्री बी फोर आपस में रिलेटेड है। तो हाँ, ये एक रिलेशन दे रखा था हमें सेट ए से सेट बी में। तब हमारे पास जो आर की मैट्रिक्स यानी रिलेशन की मैट्रिक्स एम आर किस प्रकार हो जाएगी। अब देखिए ए वन और ए वन के बीच कोई रिलेशन नहीं है तो ज़ीरो आ गया। हम मैं यहाँ ले रही हूँ कि जो रोज़ हैं वो तो रिप्रेजेंट कर रही हैं A one, A two, A three और जो कॉलम्स हैं वो रिप्रेजेंट वो रिप्रेजेंट हो रहे हैं हमारे B one, B two, B three, B four से। तो हमारे पास ए वन और बी वन के बीच कोई रिलेशन नहीं है इसलिए ज़ीरो। ए वन और बी टू के बीच रिलेशन है इसलिए वन, जो हम फर्स्ट रो की बात कर रहे हैं। ए वन बी थ्री तो one, A one B four नहीं है इसलिए zero. Similarly A two B one, A two B one हमारे पास है इसलिए वन हो जाएगा। And ए टू बी टू तो वन हो जाएगा। ए टू बी थ्री नहीं है, इसलिए हमारे पास ज़ीरो और ए टू बी फोर क्योंकि हमारे पास है इसलिए वन। सिमिलरली हम थर्ड रो बना देंगे। अब कभी हमें मैट्रिक्स दे रखी हो तो हम रिलेशन भी बना सकते हैं और यदि रिलेशन दे रखा है तो हम मैट्रिक्स भी बना सकते हैं। अब है हमारे पास में, यदि हमारे पास में दो रिलेशन दे रखे हों आर और एस, तो उनके composite relation S O R का मैट्रिक्स में कैसे रिप्रेजेंट करें। मान लीजिए हमारे पास में एक सेट है ए, तीन सेट्स हैं A B C, non empty sets हैं और रिलेशन are है वो ए और बी के बीच है और एस एक रिलेशन है जो हमारे पास में बी और सी के बीच है। तो हम इनके जो रिलेशन की मैट्रिक्स है उनको रिस्पेक्टिवली एम आर और एम एस से डिनोट कर रहे हैं। तो हमारे पास एक जो composite relation S O R की मैट्रिक्स है, हम उसको एम मैट्रिक्स के रूप में S O R M S O R, ठीक है, एवं हाँ संयुक्त एस ओ आर की matrix M S O R matrix है, जो मैट्रिक्स एम आर और एम एस का मल्टीप्लिकेशन है। और एम आर और जब एम एस को मल्टीप्लाई करें तो जहाँ ज़ीरो आ रहा है वहाँ तो ज़ीरो रख देंगे, जहाँ ज़ीरो नहीं आ रहा है उसको हम वन लिखेंगे। इसलिए मैं वन बोल रही हूँ कि कभी-कभी मल्टीप्लाई करने पर one into one plus one into one two भी आ जाता है। हम कहते हैं कि जो ज़ीरो है वो तो ज़ीरो लिख दें और जहाँ ज़ीरो नहीं है वहाँ पर हम उसको वन से वन से प्रतिस्थापित कर देते हैं, सब्सटीट्यूट कर देते हैं। एक एग्जाम्पल मैंने यहाँ लिया है। मान लीजिए हमारे पास में सेट ए में एलिमेंट्स है ए बी सी और हमारे इसी सेट पर दो रिलेशन are और एस हैं और जिनकी मैट्रिक्स मैंने लिख रखी है एम आर और एम एस से। तब हमारे पास क्लियरली जो रिलेशन are है वो हो जाएगा जो हमें रिलेशन जो हमने मैट्रिक्स दे रखी है उसके हिसाब से आर में एलिमेंट्स हो जाएँगे ordered pair A A, A C, B A, B B and C C और एस हो जाएगा A B, B C, C A and C C. तब एस ऑफ आर हो जाएगा। अब देखिए एस ऑफ आर मैंने आपको पहले बनाना सिखाया था, मैंने कहा था यदि ए बी रिलेटेड है और ए ए रिलेटेड है, बीच का बी एलिमेंट यदि कॉमन है तो हमारे पास हो जाएगा A B and B B, तो यहाँ पे ए बी हमारे पास जिस तरह से रिलेटेड आ जाएंगे। तो सिमिलरली एस ऑफ आर में आप देखिए एस ऑफ आर में हमारे पास एलिमेंट्स हो जाएँगे A A A B A C B B B C C A and C C. अब इसको मैट्रिक्स के रूप में लिखेंगे तो ये हो जाएगा, यदि मैं एम आर और एम एस को मल्टीप्लाई करूँ तो जो मल्टीप्लाई करने पर मैट्रिक्स आएगी वो ही हमारी एम एस ऑफ़ आर की जब हम मैट्रिक्स बनाएँगे तो वो आएगी। इसका मतलब ये हुआ कि यदि हमारे को कंपोजिट जो रिलेशन है उसकी मैट्रिक्स बनानी हो तो यदि हमारे को M S of R calculate करना है तो वो M R into M S matrix के जो रिलेशन है उनको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं। नेक्स्ट है मेरे पास अब टाइप्स ऑफ रिलेशन, संबंधों के प्रकार। पहला है एम्प्टी रिलेशन यानी कि रिक्त संबंध। रिक्त संबंध क्या होता है कि अपन ने जो रिलेशन जब हम निकालते हैं तो हम ऑर्डर्ड पेयर, यदि हमारे पास में ए और बी दो सेट हो, नॉन एम्प्टी सेट हो, और ए क्रॉस बी के सबसेट्स हमारे रिलेशन होते हैं। हम अच्छी तरह से जानते हैं कि ए क्रॉस बी का एक सबसेट होता है फाई, तो फाई हमारा क्या कहलाता है, रिक्त संबंध यानी कि एम्प्टी रिलेशन। और यूनिवर्सल रिलेशन, सार्वत्रिक संबंध, जो हमारा ए क्रॉस बी का सबसेट हम अच्छी तरह से जानते हैं, खुद ए क्रॉस बी भी होता है, वो ए क्रॉस बी कहलाता है हमारा यूनिवर्सल रिलेशन। नेक्स्ट है हमारा आइडेंटिटी रिलेशन। आइडेंटिटी रिलेशन में क्या है कि यदि हमारे पास में ए कोई सेट दे रखा है विच इज़ नॉन एम्प्टी, तो ए क्रॉस ए का कोई सबसेट आई ए, उसके एलिमेंट्स होने चाहिए A A such that for each A belongs to A. हम इसको कहते हैं कि सेट ए पर ये एक आइडेंटिटी रिलेशन है। फॉर एग्जाम्पल हमने मान लीजिए ए में सेट ए लिया वन टू थ्री फोर और एक रिलेशन लिखा है R is equal to one one two two three three four four, तो ये एक आइडेंटिटी रिलेशन होगा, तत्समक संबंध होगा। जबकि मैं आर वन लिखूं, आर वन है मेरे पास में वन वन टू टू, ये ए पर एक तत्समक संबंध आइडेंटिटी रिलेशन नहीं होगा क्योंकि three three is not element of R. यहाँ पे नॉट एलिमेंट आना चाहिए, शायद मैंने गलती से एलिमेंट ऑफ आर लिख दिया है। आर वन, मैंने ये आर वन रिलेशन लिया है तो one one two two is element of R one but three three is not element of R one. हमने क्लियरली जो डेफिनेशन दी है उसमें हमने कहा A A belongs to I A such that for each A belong, जो भी ए में एलिमेंट्स हैं वो सभी आपस में खुद से रिलेटेड होने जरूरी हैं। सिमिलरली यदि मैं एक रिलेशन लूँ R two one one two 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 three three three, तो ये भी एक आइडेंटिटी रिलेशन नहीं है क्योंकि टू थ्री इसका are to का एलिमेंट है जो नहीं होना चाहिए। अब आता है अपना रिफ्लेक्सिव रिलेशन, ये थोड़ा बहुत आप पहले भी पढ़ के आए होंगे।
हमारे पास मान लीजिए आर एक सेट, आर एक रिलेशन है जो नॉन एम्प्टी सेट ए पर डिफाइन है और हमने कहा for A A is element of R for each A belongs to A. दोनों में अंतर देखिए, हमने उसमें सेट बनाया है। हमने कहा था जो अपना आइडेंटिटी रिलेशन है उसमें मैंने लिखा है सेट में ए ए, हर ए के लिए ए ए एलिमेंट होना चाहिए, जबकि यहाँ मैं कह रही हूँ जो यहाँ डेफिनेशन दी उसमें हमने कहा है कि रिफ्लेक्सिव रिलेशन में हमने कहा है कि यदि A A is element of R है for each A belongs to A तो हमारा आर कहलाता है reflexive relation. For example, example से आपको क्लियर हो जाएगा। हमने ए लिया वन टू थ्री फोर और रिलेशन आर वन मैंने लिखा है यहाँ पर one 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 two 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 four three three four one four three four four और are to लिखा है मैंने one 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 four two two three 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 four four four. अब इसमें क्योंकि जो अपना ए सेट था उसमें one two three four element है, हमने कहा for each A element of A तो वन टू थ्री फोर जो भी है वो आप खुद से रिलेटेड होना चाहिए, तो वन वन आना चाहिए, टू टू आना चाहिए, थ्री थ्री आना चाहिए और फोर फोर आना चाहिए। इसके अलावा हमारे पास कुछ भी आ जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आर वन मतलब आर रिलेशन में कोई और मेंबर भी हो सकता है। सिमिलरली are to में वन वन आ रहा है, टू टू आ रहा है, थ्री थ्री आ रहा है और फोर फोर आ रहा है, इसलिए आर वन और are to दोनों रिफ्लेक्सिव रिलेशन है। जबकि आर थ्री में देखिए वन वन आ गया, टू टू आ गया, फोर फोर आ गया, थ्री थ्री हमारे पास इसका एलिमेंट नहीं, जबकि one two three four set A के एलिमेंट्स थे, इसलिए हमारा are to are three जो है वो एक रिफ्लेक्सिव रिलेशन नहीं है। तो क्लियरली हर जो आइडेंटिटी रिलेशन है वो एक रिफ्लेक्सिव संबंध होता है। प्रत्येक तत्समक संबंध एक स्वतुल्य संबंध होता है, परंतु प्रत्येक स्वतुल्य संबंध आइडेंटिटी रिलेशन होना जरूर नहीं होगा। अब आता है नेक्स्ट सिमेट्रिक रिलेशन। हमारे सेट, हमारे पास एक नॉन एम्प्टी सेट ए पर एक रिलेशन है आर, और वो सिमेट्रिक रिलेशन या सममित संबंध कहलाता है यदि A B element of R है तो बी ए भी आर का एलिमेंट होना चाहिए। हमने यहाँ ये कहा है कि ए बी है तो होना चाहिए, इसलिए एक एग्जाम्पल में ले रही हूँ। यहाँ पर हमारे पास वन टू थ्री फोर है और एक रिलेशन are they रखा है one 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 two one three two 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 three three four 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 two one three one three two four three. यदि वन वन है तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, वन वन से रिलेटेड है, सो उल्टा करेंगे तब भी वन वन से, वन टू तो टू वन का होना ज़रूरी है, बिल्कुल है। वन थ्री है तो थ्री वन का होना ज़रूरी है, टू टू में कोई प्रॉब्लम नहीं है। टू थ्री है तो थ्री टू का होना ज़रूरी है इसका मेंबर। थ्री फोर तो फोर थ्री, फोर फोर है ही, इसका मतलब ये एक सिमेट्रिक रिलेशन है।
एक इंपॉर्टेंट थ्योरम है इसकी कि यदि नॉन एम्प्टी सेट ए पर डिफाइंड कोई रिलेशन are एक सिमेट्रिक रिलेशन होता है, यदि और केवल यदि R is equal to R inverse. यदि मैंने यहाँ ऊपर आर निकाला था, हम इसका आर इनवर्स कैलकुलेट करें तो हमको सेम वापस से आर मिल जाएगा। तो R is equal to R inverse. तो हमने सबसे पहले मान लिया कि हमारा जो रिलेशन are है वो सिमेट्रिक है। तो यदि A B element of A के लिए यदि A B is element of R हैं तो ऑब्वियसली क्योंकि रिलेशन सिमेट्रिक है तो बी ए भी आर का एलिमेंट होगा और इसका मतलब A B is element of R inverse. तो यदि A B is element of R then A B is also element of R inverse, इसका मतलब R is equal to R inverse. अब हम इसका कन्वर्स लेते हैं, मान लेते हैं R is equal to R inverse. तो हम प्रूव करेंगे कि आर जो है वो सिमेट्रिक रिलेशन है। तो A B is element of R, A B is element of R inverse, क्योंकि आर और आर इनवर्स दोनों बराबर है। ए बी यदि आर इनवर्स में है तो बी ए भी आर में होगा। इसका मतलब क्या हो गया कि यदि ए बी आर में है तो बी ए भी आर में, इसका मतलब आर एक सिमेट्रिक रिलेशन है। नेक्स्ट हमारा ट्रांजिटिव रिलेशन। ट्रांजिटिव रिलेशन होगा आर यदि सेट ए पर कोई एक रिलेशन डिफाइन है और A B element of R है, B C element of R है, तो ए सी भी एलिमेंट ऑफ are होना चाहिए। अब मान लीजिए हमने एक एग्जांपल ले रहे हैं कि हमारे पास सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स हैं और उसमें हमने एक रिलेशन लिया है X Y is element of R where X Y को विभाजित करता है, यानी एक्स डिवाइड्स वाई। ये एक ट्रांजिटिव रिलेशन है क्योंकि यदि एक्स वाई जेड एन के एलिमेंट है, X Y element of R, Y Z is element of R, हम कहते हैं एक्स वाई को डिवाइड करता है, वाई जेड को डिवाइड करता है। तो इसका मतलब क्या हो गया, हम यदि यहाँ पे लें कि P and Q are element of N such that Y is equal to P X, क्योंकि एक्स वाई को तो Y is equal to P X, Z is equal to Q Y, तो Z is equal to Q into Y की जगह मैंने रख दिया पी एक्स, तो Q into P into X clearly X Z को डिवाइड करता है। इसका मतलब X Z is element of R, तो X Y is element of R, Y Z is element of R implies X Z is element of R. Next है नॉन एम्प्टी सेट ए पर डिफाइन कोई रिलेशन are एक संक्रामक संबंध होगा, ट्रांजिटिव रिलेशन होगा यदि R of R is subset of R. तो हमें कभी रिलेशंस को प्रूव करना होता है कि ये सिमेट्रिक है, ट्रांजिटिव है, तो हम इन प्रॉपर्टीज, इन थ्योरम्स को यूज़ करेंगे। मान लीजिए कि हमारा आर एक नॉन एम्प्टी सेट ए पर एक कोई रिलेशन है और मान लिया कि पहली केस में हमने मान लिया आर is transitive, are संक्रामक। इसका मतलब हुआ कि यदि ए और बी एलिमेंट ऑफ ए हैं तो A B is element of R of R means there exists C is element of A such that AC is element of R and CB is element of R.
अब A B is element of R, क्योंकि हमको क्या दे रखा था, आर संक्रामक है यानी कि ट्रांजिटिव। इसका मतलब ए बी जो are of are में था वही ए बी आर में भी है। इसका मतलब R of R is subset of R. अब की बार हमने मान लिया दे रखा है R of R is subset of R, तो प्रूव करेंगे आर इज ट्रांजिटिव. हमने A B is element of R लिया and B C is element of R लिया, प्रूव करेंगे कि A C is element of R. हम अच्छी तरह जानते हैं कि A B is element of R, B C is element of R, तो A C is element of R of R. तो A C is element of R क्योंकि R of R is subset of R पहले ही दिया हुआ है। इसका मतलब A B is element of R, B C is element of R implies A C is element of R. इसका मतलब आर एक संक्रामक रिलेशन है यानी कि ट्रांजिटिव है।